Bihar के मौसम में एक बार फिर से बदलाव देखने को मिलेगा। प्रदेश में बीस फरवरी तक मौसम सामान्य बना रहेगा। वहीं इक्कीस फरवरी से प्रदेश के कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। इस दौरान उत्तर bihar के साथ ही दक्षिण पूर्वी भाग के जिलों में वज्रपात के साथ हल्की बारिश होगी और बादल भी छाए रहेंगे। इक्कीस फरवरी से एक बार फिर से मौसम बदलते ही अधिकतम और न्यूनतम तापमान में गिरावट आएगी। वहीं हिमालय से बर्फीली ठंडी हवा चलने के कारण एक बार फिर से प्रदेश में ठंड की वापसी होगी, जिसके कारण फरवरी महीने के अंतिम हफ्ते में एक बार फिर से लोगों को ठंड का एहसास हो सकता है। वहीं मौसम विभाग ने इक्कीस फरवरी को प्रदेश के कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई है, जिसमें अरवल, रोहतास, कैमूर, बक्सर, औरंगाबाद, भोजपुर, सारण, वैशाली, सीवान, गोपालगंज, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, मुजफ्फरपुर, शिवहर, सीतामढ़ी, समस्तीपुर, दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, अररिया और किशनगंज शामिल हैं। पटना में आज दिन में कड़ी धूप निकलेगी, जिसके कारण पूरे दिन लोगों को गर्मी का एहसास होगा। वहीं पिछले चौबीस घंटे के दौरान राजधानी पटना के न्यूनतम में एक दशमलव चार डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान में शून्य दशमलव एक डिग्री सेल्सियस बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसके कारण अन्य दिनों के मुकाबले बीते शनिवार को लोगों को गर्मी का एहसास हुआ। राजधानी का न्यूनतम तापमान पंद्रह दशमलव चार और अधिकतम तापमान सत्ताईस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। साथ ही आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार हिमालय की ओर से शनिवार की देर शाम एक मजबूत पश्चिमी विक्षोभ ने प्रवेश किया है, जिसका प्रभाव अठारह और उन्नीस फरवरी यानी कि आज और कल देखने को मिल सकता है। इस दौरान पर्वतीय इलाकों में बर्फबारी और मैदानी इलाकों में बारिश होने की संभावना है। वहीं बीस फरवरी से पश्चिमी विक्षोभ के कमजोर पड़ते ही इक्कीस फरवरी से प्रदेश में बारिश होने के साथ ही आसमान में बादल छाए रहने की भी संभावना है। एक बार फिर से बता दें कि bihar के मौसम में एक बार फिर से बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। प्रदेश में बीस फरवरी तक मौसम सामान्य बना रहेगा, लेकिन इक्कीस फरवरी से प्रदेश के कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। इस दौरान उत्तर bihar के साथ ही दक्षिण पूर्वी भाग के जिलों में वज्रपात के साथ हल्की बारिश होगी और बादल छाए रहेंगे। इक्कीस फरवरी से एक बार फिर से मौसम बदलते ही अधिकतम और न्यूनतम तापमान में गिरावट आएगी। वहीं हिमालय से बर्फीली ठंडी हवा चलने के कारण एक बार फिर से प्रदेश में ठंड की वापसी हो सकती है, जिसके कारण फरवरी महीने के अंतिम हफ्ते में एक बार फिर से लोगों को ठंड का एहसास भी हो सकता है।
मौसम विभाग ने इक्कीस फरवरी को प्रदेश के कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई है, जिसमें अरवल, रोहतास, कैमूर, बक्सर, औरंगाबाद, भोजपुर, सारण, वैशाली, सिवान, गोपालगंज, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, मुजफ्फरपुर, शिवहर, सीतामढ़ी, समस्तीपुर, दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, अररिया और किशनगंज आदि शामिल हैं। पटना में आज दिन में कड़ी धूप निकलेगी, जिसके कारण से पूरे दिन लोगों को गर्मी का एहसास होगा। वहीं पिछले चौबीस घंटे के दौरान राजधानी पटना के न्यूनतम में एक दशमलव चार डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान में शून्य दशमलव एक डिग्री सेल्सियस बढ़ोतरी देखने को मिली है, जिसके कारण अन्य दिनों के मुकाबले बीते शनिवार को लोगों को गर्मी का एहसास हुआ।